नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sarkari Today News के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आप सभी के लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि समाज कल्याण विभाग में आ चुकी है बिल्कुल सीधी भर्ती। जी हां दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे समाज कल्याण विभाग यानी कि सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट की नई और सीधी भर्ती के बारे में, जो कि 2022 की इस साल की नई और बड़ी भर्ती है। दोस्तों इस भर्ती के आवेदन शुरू हो चुके हैं, इकतीस मार्च 2022 इसकी अंतिम तिथि है आवेदन करने की। और दोस्तों समाज कल्याण विभाग की इस भर्ती के लिए आपकी कोई भी परीक्षा नहीं होने वाली है क्योंकि ये जो भर्ती है बिना परीक्षा के बिल्कुल सीधी भर्ती है। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, संपूर्ण भर्ती की जानकारी हम आपको देंगे और हम आपको बताएंगे कैसे आपको मिलेगी एक सरकारी नौकरी, वो भी बिना परीक्षा के इस साल 2022 में। तो अगर आप भी सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, सरकारी नौकरी पाना चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। रोजाना इसी प्रकार नई भर्तियों की जानकारी के लिए चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाइएगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे समाज कल्याण विभाग भर्ती 2022 के बारे में, जो कि एक गवर्नमेंट जॉब है, सरकारी नौकरी है। अंतिम तिथि जो है इसकी 31 मार्च 2022 है आवेदन करने की। आवेदन शुरू हो चुके हैं। चयन प्रक्रिया में आपकी कोई भी परीक्षा नहीं होगी क्योंकि ये जो भर्ती है बिना परीक्षा के सीधी भर्ती है। सैलरी लगभग आपको पच्चीस हजार रुपये प्रति माह मिलेगी और संपूर्ण भारत से सभी महिला और पुरुष अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। यानी कि दोस्तों भारत के किसी भी राज्य या जिले में आप रहते हैं तो आप सभी लड़के और लड़कियां, महिला और पुरुष अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। चलिए अन्य सभी जानकारी के लिए सीधा आपको हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके चलते हैं। तो दोस्तों अधिक जानकारी और आवेदन करने का लिंक मिलेगा आपको हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर Sarkari Today News dot com पर। दोस्तों आज ही हमारी इस ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएं और आवेदन करें। आप चाहें तो दोस्तों गूगल में भी सर्च कर सकते हैं। तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं हम आ चुके हैं सीधा हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट यानी कि समाज कल्याण विभाग की नई भर्ती के बारे में। दोस्तों यहाँ पर जो पद जारी किए गए हैं वो आपके सामने हैं। क्लर्क के हैं, असिस्टेंट टीचर के हैं, नर्स के हैं, लाइब्रेरियन के हैं, कंप्यूटर ऑपरेटर के हैं, केस वर्कर के हैं, हेल्पर के हैं, सिक्योरिटी गार्ड के हैं, ड्राइवर के हैं। इनके लिए केवल आपको ऑनलाइन आवेदन करना होगा। टोटल वैकेंसी कितनी है वो नॉट डिस्क्लोज्ड है। संपूर्ण भारत से सभी महिला और पुरुष अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। वहीं उम्र सीमा की बात करते हैं तो कम से कम 18 वर्ष की आपकी उम्र हो जानी चाहिए और अधिकतम जो है 45 वर्ष तक के अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपकी उम्र है 18 से 45 वर्ष के बीच में तो आप सभी अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। वहीं चयन प्रक्रिया में केवल आपका इंटरव्यू होगा, आपकी कोई भी परीक्षा नहीं होगी, सीधी भर्ती है। सैलरी आपको यहाँ पर मिलेगी बावन सौ से बीस हजार दो सौ रुपये प्रति माह और आवेदन शुल्क जो है बिल्कुल फ्री है सभी अभ्यर्थियों के लिए। योग्यता की बात करते हैं तो कक्षा आठवीं पास से लेकर के कक्षा दसवीं पास, बारहवीं पास और स्नातक पास सभी योग्यताधारी अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। और आवेदन जो है 31 मार्च 2022 तक चलेंगे। ये रहा आवेदन करने का लिंक। अधिक जानकारी के लिए सूचना को ध्यान से पढ़िएगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।